We are going to receive comfort from the Lord.
हम परमेश्वर से शांति को प्राप्त करेंगे।
You'll be transformed.
आप बदल जाएँगे, आप बदल जाएँगे, शाऊल से पौलुस बनेंगे।
You'll be transformed from Saul to Paul. What about you, my brother?
भाइयों, आपके साथ कैसा है?
Are you praying for your family?
क्या आप अपने परिवार के लिए प्रार्थना करते हैं?
For your children?
अपने बच्चों के लिए?
How much time you spend?
कितना समय आप बिताते हैं?
My beloved people, read the Word of God.
मेरे प्रिय लोगों, परमेश्वर के वचन को पढ़ें, परमेश्वर के वचन को पढ़ें,
Read the Word of God. How He will comfort you.
वो कैसे आपको शांति देगा।
If you read 2 Corinthians chapter 1 verse 4,
यदि आप दूसरा कुरिन्थियों एक अध्याय उसके चार पद को पढ़े हैं
there we read like this.
तो यहां हम पढ़ते हैं, परमेश्वर हमें शांति देता है हमारे सब कलेशों में,
God comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort others.
ताकि हम दूसरों को शांति दे सकें।
We are going to receive comfort from the Lord.
हम परमेश्वर से शांति को प्राप्त करेंगे और उसके द्वारा
And through that, by receiving this comfort of God, you are going to comfort other people.
परमेश्वर की शांति को पाकर आप दूसरे लोगों को शांति देंगे।
The Lord is going to do that through you, my brother, my sister.
मेरे प्रिय भाइयों बहनों, परमेश्वर आपके द्वारा ऐसा करेगा।
See the life of St. Paul.
संत पौलुस के जीवन पर ध्यान दें।
St. Paul was used mightily by the Lord.
संत पौलुस को प्रभु ने सामर्थ्य रीति से इस्तेमाल किया।
Even today, my young people, if you want to become the child of God
आज मेरे प्रिय नौजवानों, यदि आप परमेश्वर के बच्चे बनना चाहते हैं और परमेश्वर के दास बनना चाहते हैं,
and also the servant of God, God wants to change your life too.
तो परमेश्वर आपके जीवन को भी बदलना चाहता है।
Let me ask a question to the young people.
मैं नौजवानों से एक प्रश्न पूछती हूं,
How many of you want to work for the Lord?
आप में से कितने लोग प्रभु के लिए काम करना चाहते हैं?
The man called Saul was a rotten man,
शाऊल नाम का वो व्यक्ति सड़ा हुआ व्यक्ति था,
but now he is changed completely.
लेकिन अब वो पूरी तरह से बदल गया।
He has, he has become Saint Paul.
अब वो बदलकर संत पौलुस बन गया
And God is using him mightily.
और परमेश्वर ने उसे सामर्थ्य रीति से इस्तेमाल किया।
Today, if you want to have the same life,
यदि आज आप भी ऐसा ही जीवन पाना चाहते हैं
that's just a touch of God is enough for you.
तो आपके लिए परमेश्वर का एक छोटा सा स्पर्श काफी है।
Young people, how many of you want that experience?
प्रिय नौजवानों, आप में से कितने लोग ये अनुभव पाना चाहते हैं?
If you want to work for the Lord, I want to become like Saul.
यदि आप प्रभु के लिए काम करना चाहते हैं, मैं शाऊल के समान बनना चाहता हूं,
No, I want to become like Paul.
नहीं मैं पौलुस के समान बनना चाहता हूं।
I don't want to have the life of Saul.
मुझे शाऊल के जैसा जीवन नहीं चाहिए,
A rotten life I don't want to have.
मुझे सड़ा हुआ जीवन नहीं चाहिए।
But now, today, the Lord promises you, His hand is coming upon you right now.
लेकिन इस समय आज ही प्रभु आपसे वादा करता है कि इसी समय उसका हाथ आप पर आ रहा है।
Young people, young people, receive the power of God.
प्रिय नौजवानों, प्रिय नौजवानों, परमेश्वर की सामर्थ्य को ले लें, परमेश्वर की सामर्थ्य को ले लें
When you receive the power of God, your life will be completely transformed.
और आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा।
If you read Acts 9th chapter, we read over there how Saul a rotten man, useless man became Paul the evangelist?
यदि आप प्रेरितों के काम नौ अध्याय को पढ़ें तो यहां हम पढ़ते हैं कैसे एक सड़ा हुआ व्यक्ति शाऊल बदलकर सुसमाचार प्रचारक पौलुस बना।
What did he do?
उसने अपना जीवन अर्पण किया, अपना जीवन अर्पण किया।
He surrendered his life. Surrendered his life.
आपको भी बस यही करना है।
That's the only thing you have to do.
जहां पर भी आप बैठे हैं बस उससे कहें,
Just ask him, Father, change me also like that.
पिता मुझे भी इसी रीति से बदल दें,
Make me also like St. Paul.
मुझे भी संत पौलुस जैसा बना दे।
I want to have you with me always.
मैं चाहता हूं आप हर समय मेरे साथ रहें।
I want you to show your goodness and mercy in my life as well as in the other people's life also.
मैं चाहता हूं आप अपनी दया और भलाई को मेरे जीवन में और दूसरों के जीवन में भी प्रकट करें।
When Ananias the prophet came to St. Paul,
और जब हनन्याह नबी संत पौलुस के पास आया
he laid his hands and prayed for him.
तो उसने उस पर अपने हाथ रखकर उसके लिए प्रार्थना की।
Do you know what happened?
फिर जानते हैं क्या हुआ?
He was baptized in the Spirit.
पौलुस का बपतिस्मा हुआ आत्मा में।
As you are sitting there, the same baptism of the Holy Spirit will come upon you right now.
जब आप यहां बैठे हैं, इसी समय पवित्र आत्मा का वो बपतिस्मा आप पर आएगा और आपके जीवन को बदल देगा।
That will change your life. God will make use of you.
परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेगा।
Your home will be a sweet home, a powerful home.
आपका घर एक प्यारा घर बन जाएगा, सामर्थ्य से भरा घर।
In your young life, you can make many people come to the Lord.
अपनी जवानी के दिनों में आप बहुत से लोगों को प्रभु के पास ला सकते हैं।
The power of God which will be filled in your life will do that.
परमेश्वर की वो सामर्थ्य जो आपके जीवन में भरेगी वही ऐसा करेगी।
Hallelujah.
Hallelujah.
Receive the power of God.
परमेश्वर की सामर्थ्य को ले लें।
See the life of Jesus Christ.
यीशु मसीह के जीवन पर गौर करें।
You have to read it in the Bible.
इसके बारे में आप बाइबल में पढ़ें।
If you read Acts 10:38, there he says, I received the power of God.
यदि आप प्रेरितों के काम दस के अड़तीस पद को पढ़ें, यहां वो कहता है मैंने परमेश्वर की सामर्थ्य को पाया।
He was anointed with the Holy Spirit
उसने पवित्र आत्मा के अभिषेक को पाया
and started doing God's work.
और परमेश्वर का काम करने में लग गया, अपने पिता के काम को करने में लग गया।
His father's work made many people comforted.
उसने बहुत से लोगों को शांति देने वाला बनाया।
In the same way, in the same way, today the Lord is here.
उसी प्रकार से, उसी प्रकार से आज प्रभु यहां पर है।
He wants to change your lives.
वो आपके जीवन को बदलना चाहता है,
Maybe the young life of our dear children.
हमारे नौजवान बच्चों के जीवनों को बदलना चाहता है।
You'll be transformed.
आप बदल जाएंगे, आप बदल जाएंगे।
You'll be transformed from Saul to Paul.
शाऊल से पौलुस बनेंगे।
Receive the power of God as you're sitting there.
परमेश्वर की सामर्थ्य को ले लें। जब आप यहां बैठे हैं, यीशु से कहें, मैं परिवार में रहता हूं, मैं परिवार में रहता हूं।
Ask Jesus, I am in the family life. I am living in a family. Father, bless the family.
पिता परिवार को आशीष दे, एक पत्नी के नाते, पति के नाते, बच्चों के नाते हम भी उसी सामर्थ्य को पाना चाहते हैं।
As a wife, as a husband, as children, we want to receive the same power. These days, as we read in Joel 2:28,
इन दिनों में जैसे कि योएल दो अट्ठाईस में हम पढ़ते हैं,
the Lord is pouring out His Holy Spirit upon all the people.
परमेश्वर सब लोगों पर अपना पवित्र आत्मा उंडेल रहा है, सब लोगों पर।
All the people. Hallelujah.
Hallelujah.
Wherever The people ask Him to uh, fill them with the Holy Spirit,
जहां पर भी लोग उससे प्रार्थना करते हैं कि वो उन्हें अपने पवित्र आत्मा से भरे,
the Lord is blessing such people.
परमेश्वर ऐसे लोगों को आशीष दे रहा है।
In our meetings, wherever we go, we tell the people, and when they ask God, they receive it.
हमारी सभाओं में जहां भी हम जाते हैं, हम लोगों से कहते हैं, जब वे प्रभु से मांगते हैं वो इसे पाते हैं, वो इसे पाते हैं।
They receive it. Their homes are completely transformed.
उनके घर बिल्कुल बदल जाते हैं, पति पत्नी के जीवन बदल जाते हैं।
Husband and wife. What about you, my brother?
भाइयों, आपके साथ कैसा है?
Are you praying for your family?
क्या आप अपने परिवार के लिए प्रार्थना करते हैं?
For your children?
अपने बच्चों के लिए कितना समय आप बिताते हैं?
How much time you spend? These days, I ask many brothers and sisters, it's simple uh, verse from the Bible.
आजकल मैं बहुत से भाइयों बहनों से बाइबल में से एक सरल सा पद पूछती हूं,
They don't know the verse.
लेकिन उन्हें पता नहीं होता।
They may be serving God,
भले ही वे परमेश्वर की सेवा करते हैं,
but they don't know verse of- from the Bible.
लेकिन उन्हें बाइबल में से एक पद का पता नहीं है।
My beloved people, read the Word of God.
मेरे प्रिय लोगों, परमेश्वर के वचन को पढ़ें, परमेश्वर के वचन को पढ़ें, जितना हो सके, जितना हो सके पढ़ें
Read the Word of God as much as you can. As much as you can. And uh, spend time at the presence of God.
और परमेश्वर की उपस्थिति में समय बिताएं।
God will bless your home.
परमेश्वर आपके घर को आशीष देगा।
When you have to get married, the Lord will give you the best partner.
जब आपके विवाह का समय आएगा, परमेश्वर आपको उत्तम जीवन साथी देगा।
When I was about to get married, I said, How can I have a close communion with the Lord?
जब मेरी शादी होने वाली थी, मैंने कहा, मैं परमेश्वर की निकटता में कैसे चल सकती हूं?
When I got married to Brother Dhinakaran,
जब मेरी शादी भाई dhinakaran जी के साथ हुई
his life was an example to me.
तो उनका जीवन मेरे लिए एक नमूना था।
A praying husband, a husband who sh- spends all his time with the Lord.
एक प्रार्थना करने वाले पति थे, ऐसे पति जो अपना सारा समय प्रभु के साथ बिताते थे।
My brother, who is the head of the house, do you have such a testimony?
मेरे भाइयों, आप जो परिवार के मुखिया हैं, क्या आपकी ऐसी गवाही है?
My sister, are you a praying woman?
मेरी बहनों, क्या आप प्रार्थना करने वाली स्त्री हैं?
My children, how are you spending your time?
मेरे बच्चों, आप अपना समय कैसे बिताते हैं?
These days, all the children are spending the time with the mobile
आजकल सब बच्चे अपना समय मोबाइल के साथ बिताते हैं या टेलीविजन देखते हुए बिताते हैं
or TV program, or having girlfriends and boyfriends.
या गर्लफ्रेंड्स और बॉयफ्रेंड्स के साथ अपना समय बिताते हैं।
Throw all these things away from you.
इन सब चीजों को अपने से दूर करें, इन सब चीजों को दूर करें।
Throw away all these things. They are all worldly things.
ये सब संसारिक चीजें हैं,
It will not give joy in your life.
ये आपके जीवन में आनंद को नहीं लाएंगी।
Only with Jesus.
केवल यीशु ही।
Only if you have a close communion with the Lord Jesus Christ,
यदि आप प्रभु यीशु मसीह की निकटता में चलते हैं, केवल तभी आपका घर पूरी तरह से बदल जाएगा।
your home will be a transformed home. God will be pleased to supply this need.
परमेश्वर को इस जरूरत को पूरा करने में खुशी होगी।
The Word of God says, Ask and it shall be given.
परमेश्वर का वचन कहता है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा।
Just ask the Lord.
बस प्रभु से मांगे,
Lord, fill me with the Comforter,
प्रभु मुझे दिलासा देने वाले से भरें, पवित्र आत्मा से भरें।
the Holy Spirit.
When you see the Holy Spirit, He will strengthen you.
जब आपको पवित्र आत्मा मिलेगा, वो आपको सामर्थ्य देगा।
I have gone through many problems.
मैंने बहुत सी समस्याओं को झेला है।
My husband was suffering with his body, and he had many times he was very close to uh, the death.
मेरे पति के शरीर में बहुत सारी तकलीफें थी और बहुत बार वे मृत्यु के बिल्कुल समीप पहुँचे।
Three or four times the doctor said,
तीन या चार बार डॉक्टरों ने कह दिया,
Your husband is going to die.
आपके पति की मृत्यु हो जाएगी।
But I prayed unto the Lord.
लेकिन मैंने प्रभु से प्रार्थना की, पवित्र आत्मा ने मुझे भरा, पवित्र आत्मा ने मुझे उत्साहित किया, हियाव न छोड़ो, हियाव न छोड़ो, वो जिएँगे, वो जिएँगे।
The Holy Spirit filled me. The Holy Spirit encouraged me. Don't lose heart. Don't lose heart. He will live. He will live. Yes, he, he lived till his 73rd year
और वो तिहत्तर साल तक जिए
and did marvelous things for the glory of God.
और प्रभु की महिमा के लिए बड़े बड़े काम किए।
Yes, you can also have a peaceful family life.
हाँ, आपको भी शांति भरा पारिवारिक जीवन मिल सकता है।
Give your heart as you are young.
जवानी में ही अपना दिल प्रभु को दे दे।
Like, like Joseph, like Joseph, like Daniel, like David.
Yusuf के समान, Yusuf के समान, दानियल के समान, Dawood के समान
Seek God when you are young.
जवानी में ही परमेश्वर के खोजी बने
From that day onwards, the Lord will be with you.
और उसी दिन से परमेश्वर आपके साथ रहेगा।
What a glorious life to live for Jesus.
यीशु के लिए जीना अद्भुत जीवन है।
I'm an old person
मैं एक बुजुर्ग इंसान हूँ,
waiting for the day to go home.
मैं घर लौटने के दिन की प्रतीक्षा कर रही हूँ, लेकिन मैं प्रभु से कहती हूँ, प्रभु मुझे जीवन दे कि मैं पूरी दुनिया को बताऊँ
But I tell the Lord, Lord, give me life to tell the whole world that, that you are a God of comfort.
कि आप शांति के परमेश्वर हैं।
Let me comfort my people.
मैं अपने लोगों को शांति देने पाऊँ।
Fill them, Lord, with the glorious Holy Spirit.
प्रभु ने अद्भुत पवित्र आत्मा से भरे और मुझे भी इस्तेमाल करें।
And use me also. Yeah, 'cause you can also cry unto the Lord.
आप भी प्रभु को पुकार सकते हैं।
I am a young person.
मैं नौजवान हूँ, पिता मुझे पवित्र आत्मा से भरें, मुझे शांति देने वाला बनाएँ।
Father, fill me with the Holy Spirit. Let me be comforted. I'm going through many, many problems.
मैं बहुत सारी समस्याओं का सामना कर रहा हूँ, लेकिन पवित्र आत्मा मुझे शांति दे
But let me be comforted by the Holy Spirit. And let me comfort other people also.
और मैं दूसरे लोगों को शांति दूँ।
Will you not make a decision now?
क्या इसी समय आप ये निर्णय नहीं करेंगे?
Young people, how many of you believe that?
प्रिय नौजवानों, आप में से कितनों को यह विश्वास है?
How many of you believe that?
कितनों को यह विश्वास है?
How many of you will ask for that?
आप में से कितने ये मांगेंगे, प्रभु मुझे भर दें, भर दें
Lord, fill me, fill me, and let me be a useful vessel in your hands.
और आपके हाथों में मैं एक उपयोगी पात्र बन सकूँ।
All your problems will be taken care of by the Lord.
प्रभु आपकी सब समस्याओं का समाधान करेगा, आपके लिए सब कुछ वही करेगा।
He will do everything for you. Today is a great day.
आज का दिन महान दिन है।
God is going to bless all the young people in a special way.
परमेश्वर सब नौजवानों को आशीष देने जा रहा है, विशेष रीति से, विशेष रीति से, उसी रीति से,
In a special way. In the same way, the homes are receiving the same blessing.
वही आशीष घरों को भी मिलने जा रही है।
Hallelujah.
Hallelujah.
If you believe, if you believe, you shall see the glory of God.
यदि आप विश्वास करेंगे, यदि विश्वास करेंगे तो आप परमेश्वर की महिमा को देखेंगे।
The comfort is coming upon you.
शांति आप पर उतर रही है।
God's comfort is coming upon each one of you.
परमेश्वर की शांति आप सब पर उतर रही है।
All your worries are gone.
आपकी सब चिंताएँ खत्म हो गई हैं।
All your problems are gone.
आपकी सब समस्याएँ खत्म हो गई हैं।
Right now, we are going to look to the Lord and we are going to pray unto the Lord.
इसी समय हम प्रभु की ओर देखेंगे और प्रभु के आगे प्रार्थना करेंगे।
Whatever you want to pray, ask Him.
जो भी आप प्रार्थना करना चाहते हैं उससे कहें, उससे कहें।
Ask Him. Shall we pray?
आइए प्रार्थना करें।
Let us all close our eyes.
आइए हम सब अपनी आँखों को बंद करें।
You can look to the Lord.
आप प्रभु की ओर देखें।
My precious brothers and sisters, look to the Lord.
मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु की ओर देखें,
Look to the Lord
प्रभु की ओर देखें,
who gave his life on the cross.
जिसने क्रूस पर अपनी जान दी।
He suffered just for you, my brother, my sister, and my young children.
দিলে। মোৰ
मेरे भाइयों बहनों और नौजवानों, उसने आपके लिए दुख उठाया।
কৰিলে।
Remember that.
याद रखें, याद रखें।
Remember that. And from now on, cleanse you.
और अब से परमेश्वर आपको शुद्ध करेगा।
Going to give you a new life, transformed life, transformed life, coming from heaven, from the Lord.
वो आपको नया जीवन देने वाला है, बदला हुआ जीवन, एक बदला हुआ जीवन। यह स्वर्ग से आ रहा है, प्रभु से आ रहा है।
How many of you want the transformed life?
आप में से कितनों को बदला हुआ जीवन चाहिए?
Without the sins,
শান্ত্বনা জীৱন বিচাৰিছে।
पाप से रहित जीवन,
without the addictions of the sin.
বিলাক তেওঁ দূৰ
पाप की आदतों से रहित जीवन।
Be having a lot of sins in your life.
शायद आपके जीवन में बहुत से पाप हैं।
থাকিব পাৰে।
You may be living an unwanted life.
शायद आप एक निरर्थक जीवन व्यतीत कर रहे हैं।
You may be living a life which is pleasing Satan.
हो सकता है ऐसा जीवन जी रहे हैं जो शैतान को भाता हो।
Lord Jesus is ready to cleanse.
प्रभु यीशु आपको शुद्ध करने के लिए तैयार है।
কৰিব।
He's going to give you a new life.
वो आपको नया जीवन देने जा रहा है।
You may be an old person, and you
चाहे आप बुजुर्ग हैं,
কিয় হ'ব?
may be a young person.
चाहे नौजवान हैं,
হ'ব পাৰে।
You may be a small child too.
আপুনি এটা হ'ব
चाहे आप छोटे बच्चे हैं,
But today is the day of deliverance.
পাৰে। কিন্তু আজ
लेकिन आज छुटकारे का दिन है।
God of comfort is going to comfort you
প্ৰভু শান্ত
शांति का परमेश्वर आपको शांति देने जा रहा है,
আশীৰ্বাদ কৰিব।
with His blessing, with His
अपनी आशीषों के साथ,
কালি
salvation.
अपने उद्धार के साथ,
Make your life a new life.
और आपके जीवन को नया बनाएगा।
মন কৰি তোলক তেওঁ।
Hallelujah. Do you believe that?
hallelujah. क्या आपको विश्वास है?
Do you believe that?
কৰেনে?
विश्वास है?
Will you open your heart widely?
अपने हृदय को पूरा खोलें
Ask Jesus,
আৰু ওচৰত
और यीशु से कहें, प्रभु यीशु
Jesus, come into my heart,
মোৰ কৰা
मेरे दिल में आए, मेरे दिल में आए,
into my heart. Come in today.
কৰা।
आज ही अंदर आए, रहने के लिए आए,
Come in to stay.
শিকিবলৈ আহা।
Come into my heart.
मेरे दिल में आए,
Give me a new life.
সোমোৱা
मुझे नया जीवन दें,
Pleasing life before the Lord.
प्रभु को प्रसन्न करने वाला जीवन दें,
A true Christian life.
এটা ক্ৰিয়া
एक सच्चा मसीही जीवन दें।
You may be saying a Christian.
शायद आप कहते हैं आप मसीही हैं,
You may be living a far off life from Jesus.
ব্যক্তি। আৰু যি
लेकिन यीशु से दूर रहकर जीवन जी रहे हैं।
আছে
But right now, Jesus is Waiting for you.
लेकिन इस समय यीशु आपके लिए प्रतीक्षा कर रहा
My
অপেক্ষা কৰি আছে।
है।
child, my,
मेरे बच्चे,
সন্তানসকল,
my son, my
मेरे बेटे,
পুত্ৰসকল,
daughter,
मेरी बेटी,
বিলাক
will you please come to me?
क्या तू मेरे पास आएगी?
হা
He wants to give you a new life.
वो आपको नया जीवन देना चाहता
How
জীৱন দিব
है।
many of you want that life?
বিচাৰিছে,
आप में से कितनों को यह जीवन चाहिए?
নতুন জীৱন
How many of you want that life?
आप में से कितनों को यह
কোনে
Let
जीवन चाहिए?
বিচাৰিছে?
all the eyes be closed.
सब आंखें बंद करें।
Those who want that life, just stand
जो यह जीवन चाहते हैं
বিচাৰিছে
up wherever.
अपनी जगह पर खड़े हो जाएं, खड़े हो जाएं,
Stand up wherever you're sitting.
হয়, আপুনি
जहां भी आप बैठे हैं।
And the Lord is going to touch you,
और परमेश्वर आपको छूने जा रहा है।
cleanse you this precious blood.
वो अपने बहुमूल्य लहू से आपको शुद्ध करने जा रहा है।
Wants to give you a
আপোনাক চফা কৰিব
वो आपको नया जीवन देने जा रहा है।
new life. How many of you want that new life?
आप में से कितनों को नया जीवन
বিচাৰে
A transformed life.
चाहिए?
এটা
बदला हुआ जीवन।
Saul became Paul.
शाऊल पौलुस बन गया।
হ'লগৈ
God did that.
परमेश्वर ने ऐसा किया।
Same God is here.
वही परमेश्वर यहां पर है।
মাজত আছে, তেওঁ
He is coming closer to you.
वो आपके पास आ रहा है
আছে,
And he'll be pleased to see you.
और आपको देखकर खुश होगा।
সন্তুষ্ট হৈছো।
How many of you want to have a new life?
आप में से कितनों को नया जीवन चाहिए?
বিচাৰে
Cleansed by the power of God.
परमेश्वर की सामर्थ्य से शुद्ध किया
ঈশ্বৰৰ
Cleansed by
हुआ जीवन,
শক্তিৰে পবিত্ৰৰে
the blood of Jesus Christ.
यीशु मसीह के लहू से शुद्ध किया हुआ
যীশু খ্ৰীষ্ট
It's
जीवन
চফা হোৱা
happening right now.
इसी समय यह हो रहा है।
থিয় হৈছে,
The Lord is going to touch each one of you.
प्रभु आप सबको छूने जा रहा
স্পৰ্শ
I am going
है।
কৰিব
to pray for you.
अब मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगी।
এতিয়া আপোনাৰ কাৰণে
The Lord will touch you.
प्रभु आपको स्पर्श करेगा।
You can feel the touch of the Lord.
आप प्रभु के स्पर्श को महसूस
From
আপুনি অনুভৱ কৰিব,
करेंगे।
today, from this day, you will have a sweet home.
आज से, आज से ही आपका घर एक प्यारा घर होगा,
আপুনি
You will have a sweet life
प्यारा जीवन होगा,
পাবা
filled with the God of comfort.
शांति के परमेश्वर से परिपूर्ण।
God of comfort will come into you.
ঈশ্বৰ আপোনাৰ লগত থাকিব।
शांति का परमेश्वर आपके अंदर आएगा,
শান্তি
Make your life a sweet life, Christ-centered life.
आपके जीवन को प्यारा जीवन बनाएगा। मसीह केंद्रित जीवन।
এটা খ্ৰীষ্ট হ'ব
No more sins,
अब पाप नहीं रहेगा,
তাতে
no more addiction.
बुरी लतें नहीं रहेंगी।
The Lord's power is coming upon you.
प्रभु की सामर्थ्य आप पर आ रही है।
The Lord is touching each one of you.
প্ৰভুৱে
परमेश्वर आप सबको स्पर्श कर रहा है।
I'm going to pray a small prayer.
मैं छोटी सी प्रार्थना करूंगी।
আপোনালৈ
You can put your hand upon your chest.
आप अपने हाथ अपने सीने पर रखें।
The power of God, saving power of God will touch you.
পাৰিব,
परमेश्वर की शक्ति, उसकी छुटकारा देने वाली शक्ति आपको छुएगी।
Lord will change your life.
কৰিব,
परमेश्वर आपके जीवन को बदलेगा।
Comfort of God will come upon you.
परमेश्वर की शांति आप पर आएगी।
You will have a new life.
পৰিব,
आपको नया जीवन मिलेगा।
Father, touch my children.
पिता, मेरे बच्चों को छुएं,
Touch all the people who wants to have a new life.
স্পৰ্শ কৰা,
उन सब लोगों को छुएं जो नया जीवन पाना चाहते हैं।
Forgive all those who are living a wrong life.
স্পৰ্শ কৰা,
उन सबको क्षमा कर दें जो गलत जीवन बिता रहे हैं।
A life which is closer to Satan's wish.
ऐसा जीवन जो शैतान की इच्छा के निकट है,
Bring them out of the touches of Satan.
उन्हें शैतान के स्पर्श से बाहर ले आएं।
Bring them all out of the touch of Satan.
उन सबको शैतान के स्पर्श से बाहर ले आएं।
Deliver them, Lord.
আঁতৰাই আনা,
उन्हें छुटकारा दें प्रभु,
Deliver them, Father.
মুক-,
छुटकारा दें पिता,
Deliver them, Lord.
মুক্ত,
छुटकारा दें प्रभु,
Deliver them, Lord.
মুক্ত কৰা।
छुटकारा दें प्रभु।
Free life.
उन्हें स्वतंत्र जीवन दे।
Let the blood of Jesus Christ cleanse each one of them.
পাওক।
यीशु मसीह का लहू उन सबको धो डाले।
From this day, let them walk a close walk with you.
आज से ही वो आपकी निकटता में चलने पाए प्रभु।
Have mercy upon each one.
তেওঁলোকৰ
सब पर दया करें,
Let their lives be transformed by the power of God.
उनके जीवन बदल जाएं परमेश्वर की सामर्थ्य से।
Thank you, Lord.
আহি পৰক।
धन्यवाद प्रभु,
Thank you, Lord.
প্ৰভু,
धन्यवाद प्रभु।
You have changed the lives of our dear children.
প্ৰভু, তুমি সলনি
आपने हमारे प्रिय बच्चों के जीवन को बदला है।
Amen.
आमीन, आमीन।
Amen. My children, you have
मेरे प्रिय बच्चों,
সন্তানসকল
received the touch of the God of comfort.
आपने शांति के परमेश्वर के स्पर्श को पा लिया है।
আপোনালোকে
Today, your life will be a true Christian life.
आज से
আজি
आपका जीवन सच्चा मसीही जीवन होगा।
Have communion with the Lord.
আপুনি পাইছে
परमेश्वर के साथ संगति करें,
কৰিব,
Always talk to Him.
हमेशा उससे बात करें
And whatever He prefers, you follow His ways.
और जो उसे अच्छा लगता है उसके अनुसार उसके मार्गों पर चलें।
Live a pleasing life before the Lord.
प्रभु को प्रसन्न करने वाला जीवन बिताएं।
The power of God is coming upon you.
জীৱন যাপন কৰিব,
परमेश्वर की सामर्थ्य आप पर आ रही है।
Hallelujah.
हालेलुया।
Live a glorified life.
एक महिमित जीवन जिएं
যাপন কৰক।
God will help you.
और प्रभु आपकी मदद करेगा।
God will help you.
प्रभु आपकी मदद करेगा।
God bless you.
प्रभु आपको आशीष दे।